हमारे गोगुंदा क्षेत्र में चाली ग्राम पंचायत के अंदर तीन दिन से पैंथर ने आतंक मचा रखा है। 18 तारीख को एक 16 साल की लड़की कमला के ऊपर पैंथर ने हमला किया। फिर 19 तारीख को खुमाराम जी जो बेवड़िया के हैं उनके ऊपर हमला किया। और कल अमेरी बाई जो पचपन साल की है उमरिया की, उनके ऊपर पैंथर ने हमला किया। इसके बाद में जब आ, आ, सबसे पहले कमला जो 16 साल की लड़की है इस पर हमला किया तो हमें सूचना मिली और हमने कलेक्टर साहब को अवगत कराया और हमारे सारे प्रशासन के अधिकारी, हमारे डीएफओ, हमारे रेंजर साहब, हमारे एसडीएम साहब, हमारे बीडीओ साहब, हमारे सीआई साहब, सभी अधिकारी 18 तारीख से लगा के आज दिन तक अभी तक फील्ड के अंदर ही है। आ, कल जब पैंथर ने हमेरी बाई के ऊपर हमला किया तब हम सहयोग से जयपुर थे तो हमने माननीय मंत्री जी को भी अवगत कराया, माननीय सीएमओ में भी हमने अवगत कराया। उसके बाद में हमारे यहाँ पर दो सेना की टुकड़ियां भी भेजी गई। पांच ड्रोन के कैमरे से कल सुबह से ही इसकी इसकी लोकेशन देखी जा रही है, इसको है जो ढूंढने का प्रयास किया जा रहा है। साथ ही छह पिंजरे लगा रखे हैं, छह पिंजरों के माध्यम से भी इसको पकड़ने का प्रयास किया जा रहा है। आज सुबह से जयपुर से हम कल रात को आए और आज सुबह पूरे दिन भर मैं, विधायक जी, हमारे प्रधान जी और उप प्रधान जी फील्ड में ही थे। ग्रामीण भी पूरा सरकार का और प्रशासन के अधिकारियों का सहयोग कर रहे हैं। आज पूरे दिन भर में हमने प्रयास किया कि पैंथर पकड़ा जाए, पर आदमखोर पैंथर अभी तक पिंजरे में कैद नहीं हुआ है। ये हमारा पूरा प्रयास है कि इसको हम पकड़ के और जल्दी से जल्दी इसको जहां पर भी इसको वन विभाग को रेफर करना है इसको रेफर करें। आपको मैं बता दूं कि हमारी जो राज्य सरकार है, हमारी जो केंद्र की सरकार है, इन तमाम योजनाओं के माध्यम से हमने माननीय मंत्री जी ने भी निर्देश दिए हैं और हमने भी पूरा प्रयास कर रहे हैं कि जो परिजन है उनके परिवार के साथ में हमारी सरकार की पूरी संवेदनशीलता है, हम ज्यादा से ज्यादा उनको मुआवजा देने का पूरा प्रयास कर रहे हैं। परंतु आज आप देखेंगे, आज गोगुंदा उपखंड मुख्यालय के बाहर कांग्रेस के ये नेता ये जाकर और वहां पर झूठी बातें और फालतू का भ्रम फैलाने का काम कर रहे थे। इन्होंने बताया कि हमने एक जब अशोक गहलोत साहब की सरकार थी तब पैंथर आते ही नहीं थे। अशोक गहलोत साहब की सरकार में पैंथरों को पकड़ा लिया जाता था। इन लोगों को मैं कहना चाहता हूं, आपकी बुद्धि कहाँ गई? पैंथर एक जानवर है और जानवर को ये पता नहीं होता है कि कांग्रेस की सरकार है कि बीजेपी की सरकार है। ये राजनीति का विषय नहीं है, प्राकृतिक आपदा है। इसमें तो आपको सरकार का, हमारे प्रशासन के अधिकारियों का और गांव वालों का सहयोग करने की आवश्यकता है, न कि नेगेटिव राजनीति करने की आवश्यकता है। दूसरी बात ये बता रहे हैं कि हमने चौबीस लाख रुपए का मुआवजा दिया, हमने सरकारी नौकरी दी। आज मैं आपको बताना चाहता।